हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope so आप सभी बहुत अच्छे हो गए, हेल्दी हो गए, सेफ हो गए। और अभी शाम हो गई है, शाम के सिक्स ओ क्लॉक हो रहे हैं। बस अब मैं डिनर की प्रिपरेशन करूंगी। डिनर में आज कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ। सर्दियों का मौसम चल रहा है, विंटर स्टार्ट हो चुके हैं, तो उसमें Sarson ka Saag और makki ki roti तो खाना बनता है, तो आज मैं वही बनाने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए हुए। ताबिश देखिए क्या कर रहे हैं। ताबिश माम, ताबिश स्माइल पास कर रहे हैं, नो माम है ना ताबिश, माम माम हाथ भी मिला रहे हैं ताबिश।
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.
सरसों के साग को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सरसों ली है एक बंच, और मेथी ली है मैंने एक मुट्ठी, बथुआ लिया है मैंने एक बंच, और पालक ली है मैंने एक बंच। चारों भाजी मिलाकर मैं Sarson ka Saag तैयार करूंगी। सो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। सो, इसको मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया है, कुकर चढ़ाऊंगी, उसमें मैंने वाटर डाल दिया है। अब मैं थोड़ी थोड़ी भाजी ऐड करूंगी, जैसी मुरझाती जाएगी हम और ऐड करते जाएंगे, क्योंकि भाजी बहुत ज़्यादा लग रही है। जितनी दिखने में लग रही है वो मुरझा कर थोड़ी सी हो जाएगी। अब मैं दो बड़े चम्मच देसी घी ऐड करूंगी, हींग ऐड करूंगी थोड़ी सी, कुछ रेड चिली ऐड करूंगी। यहाँ मैंने जिंजर गार्लिक को चॉप कर लिया है, इसको भी हम ऐड कर देंगे। दो बड़े चम्मच मैंने दोनों लिया है। एक ग्रीन चिली ऐड करूंगी मैं, अनियन को ऐड कर देंगे। लगभग मैंने दो से तीन मीडियम साइज की अनियन को चॉप कर लिया था।
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
ओ, ये क्या हो गया? दिखाती हूँ क्या हालत हो गई है। माइक्रोवेव, मिक्सर ग्राइंडर और मेरी चुन्नी पर सब पे आ गया है। पहले बना लेती हूँ खाना जल्दी से। सो, अब मैं यहाँ पे साग ऐड करूँगी।
जो मिक्सी से बाहर आया है वो ओ एम जी, बहुत बुरी हालत हो गई है किचन की। तो सरसों का साग मैंने यहाँ ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी एक चम्मच, सॉल्ट ऐड करूँगी एंड धनिया पाउडर को ऐड कर दिया है। और इसमें मक्के का आटा और ऐड करूँगी लगभग दो बड़े चम्मच, उससे इसका टेक्सचर और भी अच्छा हो जाएगा। इसमें मैंने वाटर ऐड कर दिया है। ये वाटर मैंने वही ऐड किया है जो मैंने बॉईल करते टाइम यूज़ किया था। तो ये हमारा सरसों का साग पकेगा लगभग एक घंटा स्लो फ्लेम पर। मैं तो डर ही गई थी बहुत बुरी तरह। पूरा मिक्सर ग्राइंडर ख़राब हो गया है, माइक्रोवेव भी गंदा हो गया है, ये रैक जो रखी हुई है शेल्फ वो भी गंदी हो गई है। सबसे पहले मैं आटा लगा लेती हूँ और तब तक ये पकेगा, उसके बाद मैं सब क्लीन कर दूंगी। मैं यहाँ पर हाफ के जी मक्के का आटा यूज़ कर रही हूँ। उसमें मैं डालूंगी अजवाइन थोड़ी सी, और ये मूली मैंने किसी थी वो भी ऐड कर देंगे हम आटे में। उससे रोटियां बहुत सॉफ्ट बनेंगी और टूटेंगी भी नहीं। सॉल्ट में डालना भूल गई तो सॉल्ट भी ऐड कर दूंगी, लगभग एक से डेढ़ चम्मच। बस इसको हम गूंद लेंगे अच्छे से। तो यहाँ मैंने मक्के का आटा गूंद दिया है। यहाँ पे हमारा सरसों का साग पक रहा है। और मैं यहाँ पर जो मैस फैला था उसको क्लीन कर लेती हूँ। लुक कितना गंदा लग रहा है ना, सब जगह गिरा है।
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight.
तो यहाँ मैं makki ki roti रेडी कर रही हूँ क्योंकि डिनर का टाइम हो गया है, सबको भूख लग रही है। सो मैं जल्दी जल्दी रोटी तैयार कर रही हूँ। साग तैयार हो गया है, लगभग एक घंटा मैंने उसे पकाया है। माशाल्लाह से खुशबू तो बहुत ही उम्दा आ रही है, बना भी उतना ही उम्दा होगा। और इस सीज़न में पहली बार मैं बना रही हूँ, एक बार ट्राई ज़रूर करना बनाकर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि मेरा साग कैसा लग रहा था आप लोगों को, मेरी रेसिपी कैसी लगी आप लोगों को, कमेंट करके ज़रूर बताना। दिखने में बहुत टेस्टी लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी होगा। खा के बताऊंगी मैं कैसा बना।
Lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me you so alive.
ये ताबिश कुछ लेने आए हैं ज़रूर। क्या लेने आए बेटा? खाना लेने आए हैं, खाना। <laughs> इन्हें भी भूख लग रही है।